नमस्कार, आज मैं आपको मध्य प्रदेश की जलवायु के भाग दो पढ़ाने के लिए उपस्थित हुई हूँ। मैंने ये मैप बनाया है, इसमें आपको बताया है कि किस क्षेत्र में कितनी वर्षा होती है, किस क्षेत्र में न्यूनतम वर्षा होती है और किस क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है। सो सर्वाधिक वर्षा इस क्षेत्र में होती है 125 से 150 सेंटीमीटर। इसी क्षेत्र में पचमढ़ी पाया जाता है। पचमढ़ी में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र माना गया है, इसमें एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर वर्षा होती है। आपसे पूछा जाएगा कि सर्वाधिक वर्षा किस क्षेत्र में होती है तो पचमढ़ी में होती है और कितनी होती है, एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर होती है। फिर औसत से अधिक वर्षा होती है इस क्षेत्र में 75 से 125 सेंटीमीटर। अच्छा, औसत वर्षा कितनी मानी गई, 112 सेंटीमीटर। 112 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है तो वो सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र हो जाता है और 112 सेंटीमीटर के बीच में वर्षा होती है तो वो औसत वर्षा वाला क्षेत्र माना जाता है और 112 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है तो वो न्यूनतम वर्षा वाला क्षेत्र पाया जाता है। न्यूनतम वर्षा वाले क्षेत्र दो हैं, पचास से पचहत्तर सेंटीमीटर, पचास से पचहत्तर सेंटीमीटर। पर सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र क्षेत्र है जो भिंड है, जहां 55 सेंटीमीटर वर्षा होती है। अब सबसे अधिक तापमान कहाँ पाया जाता है? सर्वाधिक तापमान है गंजबासौदा, जो विदिशा की तहसील है, वहां पर सर्वाधिक तापमान माना गया, गया है। और न्यूनतम तापमान कहाँ है? शिवपुरी में। अच्छा, सर्वाधिक जिला जिस तापमान पूछा जाए, मतलब सर्वाधिक किसी जिले का तापमान पूछा जाए तो वो ग्वालियर होगी और न्यूनतम तापमान है शिवपुरी। और अगर किसी स्थान के बारे में पूछा जाए तो गंजबासौदा जो विदिशा की तहसील है वो होगा। आप दोनों लगा सकते हैं टिक। अगर ग्वालियर आए तो ऑप्शन में सर्वाधिक तापमान में तो वो भी सही रहेगा और गंजबासौदा आए तो वो भी सही रहेगा। अब, अब वर्षा जून से सितंबर तक होती है मध्य प्रदेश में। सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? पचमढ़ी में, मैंने आपको मैप में बताया एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर। न्यूनतम वर्षा कहाँ होती है? भिंड में पचपन सेंटीमीटर। औसत वर्षा कितनी है? 112 सेंटीमीटर। ऋतु वेधशाला कहाँ है मध्य प्रदेश में? तो वो इंदौर में है। मध्य प्रदेश में वर्षा विषमांगत रूप से होती है, कहीं अधिक होती है कहीं कम होती है। पर आपको पूछा जाएगा कि मध्य प्रदेश में वर्षा किस खाड़ी से होती है, तो आपको किस शाखा से होती है, तो आपको बंगाल की खाड़ी अगर ऑप्शन में आए तो वो भी सही है और अरब सागर आए तो वो भी सही है। आपको दोनों में से दोनों में से किसी एक में टिक लगाना है, दोनों आंसर ही सही है, क्योंकि मध्य प्रदेश में बंगाल की खाड़ी और अरब सागर दोनों से वर्षा होती है। अच्छा, ये मैंने आपको बताया है वर्षा के बारे में कि मैप के द्वारा कि किस एरिया में कितनी वर्षा होती है। अगर, अगर आपको मेरा पढ़ाना पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा।